Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे कि ऐसे स्टॉक के बारे में जिसका टेक्निकल चार्ट बहुत ही स्ट्रांग बोल रहा है और आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर पॉसिबिलिटी है कि 30-40 रुपए का गेन वो स्टॉक दिखा सकता है अगर इस बार ब्रेकआउट मिला तो। काफी बार अप डाउन अप डाउन जो है ये स्टॉक कर चुका है, लेकिन इस बार कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती हुई दिख रही है। तो चलिए बात करते हैं कि कौन सा स्टॉक है और किस वजह से जो है मैं बोल रहा हूं कि ये स्टॉक यहां से निकल सकता है, इस बार ब्रेकआउट इसको मिल सकता है इस बार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंपनी का नाम है GSFC और fertilizer सेक्टर से रिलेट करती है कंपनी। आपको पता ही है कि मानसून इस बार पॉसिबिलिटी है कि अच्छा रह सकता है और उसको नजर में रखते हुए कहीं ना कहीं जो fertilizer सेक्टर है उनके अंदर एक तेजी का माहौल बनना शुरू हो गया है। और ये जो स्टॉक है, ये स्टॉक इस समय पे जिस पोजीशन पे है बहुत ही एक डिसेंट पोजीशन पे इस समय पे जो है ये चल रहा है। रिस्क एंड रिवॉर्ड फेवरेबल बहुत ही अच्छा खासा है इसका, उसके बारे में मैं जो आपको जो है बताऊंगा। एक बार थोड़ा पहले चार्ट पे नजर मार लेते हैं कि चार्ट किस तरीके से जो है बोल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके बारे में मैं काफी बार जो है बात कर चुका हूँ इस स्टॉक के बारे में। यहाँ पे अब जो पोजीशन जो बनती हुई दिख रही है पहले उसके बारे में एक बार थोड़ा बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टॉक का पहला जो हाई है, पहले जो इसने जो हाई लगाया था वो स्टॉक आप देखेंगे तो करीब करीब जो स्टॉक का हाई जो लगा था 2008 में वो पिचहत्तर रुपए के आसपास लगा। सेकंड हाई आप देखेंगे करीब 100 रुपए के आसपास। फिर ये जो हाई लगा थर्ड एक सौ पच्चीस रुपए के आसपास। फोर्थ जो हाई लगा था वो करीब एक सौ पैंसठ रुपए के आसपास। अभी दो सौ रुपए, एक दो सौ रुपए के आसपास जो है ये स्टॉक टच करके आया है। और यहाँ पे अब ये जो पोजीशन आप देख रहे हैं, देख सकते हैं कि ये वाली जो कैंडल बनी थी अप्रैल मंथ की, और अप्रैल मंथ की कैंडल के बाद में ये जो कैंडल्स जो बनी है मई, जून और जुलाई, ये वाली कैंडल्स आप देखेंगे कि बहुत अच्छा खासा प्रेशर ऊपर से स्टॉक ने स्टॉक में जो है देखने को मिला है, लेकिन ज्यादा स्टॉक नीचे नहीं गया है। और ये अगस्त मंथ की जो कैंडल बन रही है, दोबारा से इसके अंदर एक अच्छा खासा डाउनफॉल आया, स्टॉक एक सौ सैंतालीस रुपए के आसपास तक होके आया है नीचे, और उसके बाद में आप देखेंगे दोबारा से एक सौ बहत्तर रुपए के आसपास आके खड़ा हो चुका है। आज की जो कैंडल बनी है, डे वाइज कैंडल अगर मैं आपको दिखाऊं, स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती हुई दिखी है, एक तरफा मूव इसके अंदर आता हुआ दिख रहा है पिछले कुछ दिनों से। और अगर वीकली कैंडल आप देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती हुई दिख रही है। तो हर पोजीशन पे कहीं ना कहीं स्टॉक ब्रेकआउट देने के बिल्कुल करीब है। और यहाँ पे अगर इसको एक बार अगर ब्रेकआउट मिलता है एक सौ अस्सी रुपए के ऊपर, तो ये स्टॉक जरूर जो है यहाँ से दो सौ रुपए से दो सौ पच्चीस रुपए की तरफ निकलने की कोशिश करेगा।
जिस तरीके से रिस्क और रिवॉर्ड फेवरेबल है इसका, वो मैं आपके सामने रखूंगा। आप यहाँ पे अगर एक चीज और देखिए कि ये वाली जो कैंडल है बहुत डाउन आने के बाद में आप देख सकते हैं कि इसने कितनी जल्दी जो है दोबारा से अपसाइड दिखाई है। तो इसको अगर नजर में रखें तो स्टॉक दोबारा से कोशिश कर रहा है कि अपना न्यू हाई वो लगाए, और ऐसी पोजीशन में स्टॉक बड़ी जल्दी ही जो है निकल जाते हैं। डाउन लाने के बाद में स्टॉक बहुत जल्दी अप जो है आता है और नीचे खरीदने का मौका नहीं देता है। कहीं ना कहीं इस कैंडल्स, इस स्टॉक के अंदर, इस चार्ट पे ये चीज बनते हुए दिख रही है, तो मेरे हिसाब से इसको मिस नहीं करना चाहिए। अगर आपको कोई स्टॉप लॉस इसके अंदर अगर लगा के चलना है तो वीकली कैंडल पे अगर मैं आपको अगर बात करूं तो यहाँ पे एक सौ पचास रुपए के आसपास का, एक सौ पचास, एक सौ बावन रुपए के आसपास का जो स्टॉप लॉस निकल के आता है, थोड़ा डीप स्टॉप लॉस अगर आप लेके चल रहे हैं तो, क्योंकि अपसाइड भी इसके अंदर उतनी ही अच्छी खासी बनती हुई दिखेगी। अब यहाँ पे अगर बात कर लें बुक वैल्यू के हिसाब से तीन सौ रुपए की बुक वैल्यू है। आप देख सकते हैं एक सौ बहत्तर रुपए के आसपास जो स्टॉक इस समय पे ट्रेड कर रहा है, कितना अच्छा खासे कंफर्ट जोन प्रोवाइड करा रहा है अकॉर्डिंग टू बुक वैल्यू। जहां पे जो स्टॉक्स हैं काफी ऐसे हैं जो बुक वैल्यू से मल्टीपल टाइम्स हो चुके हैं आज। और यहाँ पे अगर आप देखें fertilizer सेक्टर्स के अंदर भी ऐसे स्टॉक्स अवेलेबल हैं, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही क्वालिटी कंपनी, बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स इस कंपनी के पास में है। पॉसिबिलिटी है कि अगर ये स्टॉक एक बार चलना शुरू करेगा तो यहाँ से मल्टीपल रिटर्न्स प्रोवाइड करा सकता है। अकॉर्डिंग टू चार्ट फिलहाल की जो पोजीशन जो बन रही है, ये स्टॉक यहाँ से बीस से तीस रुपए की रैली बड़े आराम से दिखा सकता है, जिस तरीके से चार्ट अब मूव करना स्टार्ट कर रहा है। इस बार का ब्रेकआउट इसके लिए एक सपोर्ट का वर्क करेगा फिर, और वो कहीं ना कहीं यहाँ से इस स्टॉक को दो सौ रुपए के ऊपर ले जाने की कोशिश करेगा। <coughs> इस बार का जो रिजल्ट जो आया था, <coughs> आप देख <coughs> सॉरी, आप देखेंगे इस बार का जो रिजल्ट जो आया था उसमें जो सेल है वो भी डाउन गई थी, प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी डाउन गई है। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ये इस बार जो प्रॉफिटेबिलिटी जो आई थी इस क्वार्टर के अंदर, इससे ज्यादा डाउन पॉसिबिलिटी बहुत कम लग रही है कि इसके नीचे इस बार अब आगे वाले जो क्वार्टर्स हैं वो जाने वाले हैं। यहाँ से होप यही है कि दोबारा से ये स्टॉक दोबारा से एक रिकवरी करेगा, इसकी बैलेंस शीट दोबारा से रिकवरी करती हुई दिखेगी। चार्ट पे वो दिख रहा है इस समय, और वो चीज आप मिस ना करिए, ज्यादा अच्छा है। ये स्टॉक पकड़ने लायक यहाँ पे बिल्कुल दिख रहा है। अगर आपके पास में ये स्टॉक अवेलेबल है, अगर आपने लिया हुआ है तो आप मेरे को जरूर कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको किसी अदर स्टॉक के बारे में अगर पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में भी जो है मेरे से आप पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छे लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। GSFC पोजीशन बहुत ही स्ट्रांग बनती हुई दिख रही है, इस स्टॉक को आप जरूर ले सकते हैं। Thank you for watching this video.